GAIN WITHOUT PAIN. कई बार हमें अपने निकटतम परिजनों से या समाचार पत्रों के माध्यम से पढ़ने को मिलता है कि फला व्यक्ति को करोड़ों की लॉटरी निकल गई, करोड़ों की संपत्ति मिल गई, वसीयत से या गड़े धन से उसे अत्यधिक धन का लाभ हुआ, या किसी निकटतम परिजन की मृत्यु के पश्चात उसे बीमा धन के रूप में या बैंक खाते से बहुत ज़्यादा धन की प्राप्ति हो जाती है। किसी को दहेज के द्वारा, किसी को शेयर बाजार से, या किसी को किसी खेल के माध्यम से या प्रतियोगिता के माध्यम से अत्यधिक धनराशि मिल जाती है। वैसे तो प्रत्येक व्यक्ति की चाहत होती है कि कम समय में कम परिश्रम से बहुत ज़्यादा धन प्राप्त हो जाए और वह धनवान हो जाए, परंतु कुछ भाग्यशाली व्यक्तियों की जीवन में होता है कि उन्हें अचानक बगैर किसी परिश्रम से बहुत ज़्यादा धन प्राप्त हो जाता है। आइए देखते हैं ज्योतिषी दृष्टिकोण से ऐसे व्यक्तियों की KUNDLI में क्या योग होते हैं जिससे वो GAIN WITHOUT PAIN ऐसी स्थिति में आ जाते हैं जिन्हें कम मेहनत से और परिश्रम से बहुत ज़्यादा धन की प्राप्ति हो जाती है। किस तरीके के योग होते हैं उनकी पत्रिका में, कौन से ग्रह यह योग बनाते हैं। हम देखें, सर्वप्रथम गुरु धनकारक ग्रह होते हैं, राहु आकस्मिकता के कारण होते हैं, चंद्रमा भी आकस्मिक प्रभाव, लॉस एंड प्रॉफिट दोनों को हम इससे देखते हैं। KUNDLI में द्वितीय भाव, पंचम भाव, अष्टम भाव, नवम भाव, एकादश भाव और इनके स्वामी ग्रह मुख्य रूप से ऐसे योग बनाने के लिए सक्षम होते हैं। सर्वप्रथम हम देखें तो हमारा द्वितीय भाव जो है कि धन भाव कहलाता है और हमारा कुटुंब भाव कहलाता है। हमारे सगे संबंधी, परिजन, दादा दादी, माता पिता, भाई बहन सभी का विचार हम कुटुंब से यानी द्वितीय भाव से करते हैं और सभी प्रकार के धन की प्राप्ति, धन का स्रोत, सोना चांदी, हीरा जवाहरात, बैंक खाता, सभी का विचार हम द्वितीय भाव धन भाव से करते हैं। पंचम भाव त्रिकोण भाव होता है और पूर्व पुण्य का भाव भी होता है। इससे हम शेयर बाजार और अन्य प्रकार के खेल कूद, मनोरंजन, संगीत, भौतिक सुखों से प्राप्त होने वाले आनंद को देखते हैं। अष्टम भाव बहुत ही महत्वपूर्ण होता है ऐसी स्थिति में। धन का अप्रत्याशित लाभ, बीमा, पैतृक संपत्ति, वसीयत से मिलने वाले धन, सभी का विचार हम अष्टम भाव से करते हैं। नवम भाव भाग्य भाव, धर्म भाव पिता का भाव भी होता है। ग्यारहवा भाव इच्छा पूर्ति का, लाभ भाव सभी प्रकार की सफलता समृद्धि का कारक भाव होता है। जब इन भावों का और इन भावों के स्वामी ग्रहों का आपस में प्रबल योग बनता है और उचित दशा अंतर्दशा जब आती है तो जातक को अत्यधिक धन की प्राप्ति होती है। आइए देखते हैं कि आकस्मिक धन प्राप्ति के योग किस तरीके से बनते हैं। लग्नेश का धन भाव में होना और धनेश का लग्न में होना और धनेश का धन भाव में ही होना एक बड़ा योग होता है। धनेश का संबंध पंचम भाव, अष्टम भाव, एकादश भाव और उनके भावेशों के साथ हो, इसमें राहु का भी संबंध अगर हो जाता है तो शेयर, लॉटरी, दहेज द्वारा धन की प्राप्ति होती है। इसमें हम ग्रहों की युति दृष्टि एवं नक्षत्रों द्वारा भी संबंधों को योग के रूप में देखेंगे तो हमें बहुत अच्छी जानकारी मिल पाएगी। जब धन भाव का संबंध और उनके भावेश का संबंध चतुर्थ भाव, अष्टम भाव और एकादश भाव और भावेश के साथ होता है, इसमें शनि मंगल द्वारा जब योग बनता है तो वसीयत द्वारा धन की प्राप्ति होती है और चंद्रमा भी अगर इसमें संबंध बनाता है इस योग में तो एग्रीकल्चर भूमि द्वारा धन की प्राप्ति होती है। जब धन भाव भावेश का संबंध तृतीय भाव, पंचम भाव, अष्टम भाव, दसम भाव, एकादश भाव और इनके भावेश के साथ होता है तो कर्म क्षेत्र से हमें अनएक्सपेक्टेड धन की प्राप्ति होती है। लॉटरी, प्रतियोगिता, खेल, शेयर बाजार से धन का प्राप्त होता है। हम कह सकते हैं कि धन भाव का संबंध केंद्र त्रिकोण, अष्टम भाव, उनके भावेश राहु चंद्र के साथ हो तो आकस्मिक धन का लाभ होता है। नौकरी के दौरान भी उचित दशा अंतर्दशा में जब दसम भाव का संबंध अष्टम भाव और धनेश के साथ बनता है तब भी कई स्रोत से नौकरी पेशा व्यक्तियों को आय। मुख्य बात एक और आती है, विपरीत राजयोग द्वारा भी धन की प्राप्ति होना। जैसा कि छः आठ बारह भावों के स्वामी जब छः आठ बारह भाव में ही बैठते हैं तो यह एक विपरीत राजयोग हो जाता है। विपरीत राजयोग जितना पाप पीड़ित होता है उतना ही धन प्राप्त होता है, परंतु शास्त्रों के अनुसार ऐसे धन जो विपरीत राजयोग से आकस्मिक रूप से प्राप्त होता है उसको जातक का सुख नहीं मिलता है। कई बार यह साबित भी हो जाता है। इस वीडियो के अंत में एक बात कहना चाहूँगा कि धन प्राप्ति के बहुत सारे योग हैं। मेरी यहाँ चर्चा GAIN WITHOUT PAIN को लेके है, जिसमें कम परिश्रम से जातक को धन प्राप्ति होती है और वह उसका सुख भोगता है। लेकिन यह योग अत्यधिक भाग्यशाली व्यक्ति को ही मिलता है जिसमें नवम भाव मुख्य रूप से मैं कह सकता हूँ कि भाग्य प्रबल होता है, तभी धन की प्राप्ति होती है, नहीं तो जो धन आपके पास रहता है वह भी चला जाता है। ऐसे धन का उपयोग अच्छे कार्य में होता है। जब धन संबंधी कार्य जो हमें पैसा प्राप्त होता है उसे धार्मिक कार्यों में या शुभ कामों में लगाया जाए तो ये एक लाभकारी स्थिति बनाता है। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जय श्री कृष्णा, धन्यवाद।